आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपना एक Sports Website बना सकते हो WordPress को यूज़ करके। तो आज के इस वीडियो में मैं इस टाइप एक वेबसाइट बनाकर दिखाऊंगा जो एकदम Mobile responsive है और जो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है और इसका जो स्पीड ऑप्टिमाइजेशन है वन ऑफ द बेस्ट है। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मोबाइल में 90 प्लस मिल रहा है और डेस्कटॉप में 98 प्लस यहाँ पे स्कोर मिल रहा है। और यहाँ पे जो भी स्कोर मिल रहा है यहाँ पे हमने कोई भी स्पीड ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन यूज़ नहीं किया है। सिर्फ और सिर्फ इसका जो डिज़ाइन है काफ़ी लाइट वेट है और काफ़ी रिस्पॉन्सिव है और प्रॉपर ऑप्टिमाइज तरीके से इस टेम्पलेट का डिज़ाइन किया गया है। तो इसी के वजह से मुझे इतना अच्छा स्कोर मिल रहा है। अगर आप सोचो कि इसके ऊपर अगर आप किसी भी टाइप का ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन यूज़ करोगे तो ये जो स्कोर यहाँ पे मिल रहा है इसको और भी ज़्यादा इम्प्रूव किया जा सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखेंगे कि यहाँ पे जो भी हमने टेम्पलेट डिज़ाइन किया है वो देखने में कैसा है, लाइक डेस्कटॉप में कैसा लग रहा है और मोबाइल में कैसा लग रहा है। और उसके बाद मैं इस पूरा वेबसाइट को डिज़ाइन करके दिखाऊंगा एकदम स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसका डिज़ाइन दिखा देता हूँ। जैसे इसका होम पेज आप देख रहे हैं, होम पेज के अंदर ऊपर में सबसे पहले तो एक मेनू मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे आप मेनू ऐड करेंगे वही मेनू यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद होम पेज के अंदर यहाँ पे आप मल्टीपल कैटेगरी ऐड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने क्रिकेट कैटेगरी को ऐड किया है तो इसके अंदर जो भी पोस्ट होगा यहाँ पे शो करेगा। अगर मैं व्यू ऑल में क्लिक करूँगा तो इसका पूरा जो कैटेगरी वाला पेज है यहाँ पे खोल के आ जाएगा। उसके साथ साथ उसके नीचे आप मल्टीपल कैटेगरी का ऐड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने फुटबॉल कैटेगरी का ऐड किया है और इसके बीच में मैंने यहाँ पे एक डिस्प्ले ऐड ऐड करने का भी ऑप्शन रखा है। अगर आप होम पेज में ऐड ऐड करना चाहते हो, जैसे जैसे गूगल एड्स का ऐड हो गया, तो ये सब कुछ आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। उसके नीचे यहाँ पे आपको वेब स्टोरी का फीचर्स मिल जाएगा। जी हाँ, होम पेज में आप अपना वेब स्टोरी को भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे व्यू वेब स्टोरी में जाऊँगा तो यहाँ पे जो भी वेब स्टोरी होगा हमारे वेबसाइट का वो यहाँ पे शो करेगा। तो ये एक खास फीचर्स है इस टेम्पलेट का जो आपको दूसरे किसी भी टेम्पलेट में आपको नहीं मिलेगा। तो जो भी लेटेस्ट वेब स्टोरी होगा यहाँ पे होम पेज में आ जाएगा। उसके नीचे यहाँ पे लेटेस्ट न्यूज़ का ऑप्शन मिलेगा, मतलब आपके वेबसाइट के अंदर जो भी लेटेस्ट आर्टिकल पब्लिश होगा यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। और जब भी यहाँ पे आप मोर पोस्ट में क्लिक करेंगे तो आपका जो भी लेटेस्ट पोस्ट वाला पेज होगा उसमें खुल के आ जाएगा। इनके अलावा अगर हम बात करें साइड बार की, तो साइड बार में सबसे पहले तो एक एडवर्टाइजमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके नीचे आपको रिसेंट पोस्ट का ऑप्शन मिलेगा। जो भी आपके वेबसाइट का रिसेंट पोस्ट होगा वो इस तरीके से यहाँ पे शो करेगा। इसके नीचे यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे जो भी हमारा लेटेस्ट पोस्ट हो गया या कैटेगरी पेज हो गया, इस तरीके से यहाँ पे नेविगेशन ऑप्शन मिल जाएगा। और उसके नीचे आपको इस टाइप का एक फुटर मिल जाएगा जहाँ पे आप अपना वेबसाइट के बारे में ऐड कर सकते हो, उसका सोशल मीडिया का लिंक ऐड कर सकते हो और मल्टीपल कैटेगरी का ऐड कर सकते हो। साइट का जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स होता है जैसे about us, disclaimer, contact us and privacy policy, इस सभी ऑप्शन यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। चलो अभी हम इसका जो मोबाइल डिज़ाइन है इसको एक बार देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे मोबाइल व्यू में खोल लिया है।
तो मोबाइल व्यू में इसका जो डिज़ाइन है देखने में कुछ इस टाइप का लगेगा। इसमें भी आपको वही सेम फीचर्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे खास बात यह है कि ये एकदम मोबाइल में मोबाइल की तरह ओपन होती है और डेस्कटॉप में डेस्कटॉप की तरह ओपन होती है और ये देखने में काफ़ी रिस्पॉन्सिव लगता है, क्योंकि आपको भी पता है आज के डेट में एटी टू नाइन्टी परसेंट जो भी ट्रैफिक आता है मोबाइल से ही आता है और वो लोग जब इस वेबसाइट को ओपन करेगा और उसको अच्छा नहीं लगेगा तो सही नहीं लगेगा। तो यहाँ पे हमने जो भी मोबाइल वर्जन में डिज़ाइन बनाया है, ये डिज़ाइन एकदम जो मोबाइल यूज़र होता है उसका पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हुए हमने बनाया है। तो यहाँ पे देख पाएंगे यहाँ पे फ्लोटिंग जो फुटर ऐड है ये भी यहाँ पे मिल जाएगा, आप चाहो तो इसको बंद कर सकते हो। यहाँ पे आपको वेब स्टोरी का भी ऑप्शन मिलेगा, लेटेस्ट न्यूज़ का भी ऑप्शन मिलेगा, मतलब जो भी आपका डेस्कटॉप वर्जन में मिल रहा था वो भी आपको मोबाइल वर्जन में मिल जाएगा। एंड ये बहुत ही रिस्पॉन्सिव तरीके से ओपन होगा जो देखने में और भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो अगर आप इसका लाइव डेमो चेक करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप इसको अभी के अभी लाइव चेक कर सकते हैं। चलिए अब इस वेबसाइट को डिज़ाइन करना शुरू करते हैं। तो इस वेबसाइट को डिज़ाइन करने के लिए सबसे पहले आप अपना WordPress वेबसाइट को खोल लीजिए। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मेरे पास एक फ्रेश न्यू WordPress वेबसाइट है लाइक दिस। इसके अंदर मैं पहले से आर्टिकल को पब्लिश करके रखा हूँ, क्योंकि अभी जो डिज़ाइन करने वाला हूँ अगर मेरे वेबसाइट में कंटेंट नहीं रहेगा तो डिज़ाइन कैसा लग रहा है, कैसे मैं कर रहा हूँ, वो चीज़ आपको समझ में नहीं आएगा। तो आप भी जब वेबसाइट को डिज़ाइन करेंगे तो उससे पहले अगर आपके वेबसाइट में कुछ आर्टिकल रहेगा तो उसको डिज़ाइन करने में आसानी होगी। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इस वेबसाइट के अंदर लॉगिन कर लूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं मेरा WordPress वेबसाइट का डैशबोर्ड में लॉगिन कर चुका हूँ। तो अभी मैं क्या करूँगा, इस वेबसाइट के अंदर कुछ प्लगइन और थीम को इंस्टॉल करूँगा। तो सबसे पहले आपको अपीयरेंस में जाकर थीम में जाना होगा और थीम में आने के बाद सबसे पहले तो आपको जो GeneratePress जो थीम है इसको इंस्टॉल करना होगा। Install करने के लिए यहाँ पे ऐड न्यू में जाइए और यहाँ पे सर्च में जाकर सर्च कीजिए GeneratePress। तो जब भी आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो ये थीम आ जाएगा। तो सिंपली आपको इसको इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लेना है। फिर आपको प्लगइन में जाना होगा और यहाँ पे ऐड न्यू प्लगइन में जाना होगा। तो यहाँ पे आकर कुछ प्लगइन को भी इंस्टॉल करना होगा। जैसे यहाँ पे मैं सबसे पहला जो प्लगइन इंस्टॉल करने वाला हूँ जनरेट ब्लॉक। तो यहाँ पे आप सर्च कीजिए जनरेट ब्लॉक प्लगइन। तो यहाँ पे जब जनरेट ब्लॉक को सर्च करेंगे तो यह प्लगइन यहाँ पे आ जाएगा। तो चलिए सबसे पहला जो प्लगइन है इसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे एक्टिवेट में क्लिक कीजिए और ये प्लगइन जो है यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। तो उसके बाद मैं फिर से यहाँ पे प्लगइन सेक्शन में आऊँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं पहले से यहाँ पे कुछ प्लगइन को इंस्टॉल करके रखा था, जैसे क्लाउडफ्लेयर, वो मेरा एसएसएल के लिए क्लाउडफ्लेयर चाहिए होता है, और web story plugin web story के लिए मैंने यहाँ पे इंस्टॉल करके रखा था। अभी मैंने क्या इंस्टॉल किया, जनरेट ब्लॉक प्लगइन। इसी के मदद से हम वेबसाइट को डिज़ाइन करेंगे। यहाँ पे हम कोई एलिमेंटर जैसे प्लगइन यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पे हम एक ऐसा प्लगइन यूज़ करेंगे जो GeneratePress का ओरिजिनल प्लगइन है और इसमें आपका जो वेबसाइट का स्पीड है वो मेंटेन रहेगा।
अभी यहाँ पे आप देख पाएंगे जो हमारा वेबसाइट एकदम सिंपल है, क्योंकि यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं GeneratePress का फ्री थीम। जैसे यहाँ पे आपने देखा कि मैंने इसका जो फ्री थीम है इसको Install किया है। अब इसका जो प्रीमियम वर्जन है इसको Install करना होगा। तो GeneratePress का जो प्रीमियम वर्जन है वो काफ़ी महंगा है। अगर बात करें लाइफ टाइम की तो ये ढाई सौ डॉलर का है और इसमें आपको पाँच वेबसाइट का लाइसेंस की मिलता है। लेकिन मुझे पता है आपके पास इतना ज़्यादा बजट नहीं है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको गूगल में आना होगा और यहाँ पे आकर सर्च करना होगा WP Jankari. तो सबसे पहले आप WP Jankari लिखकर गूगल में सर्च कीजिए तो हमारा जो वेबसाइट है यहाँ पे आ जाएगा। तो इसके बाद यहाँ पे डाउनलोड में क्लिक करना होगा और डाउनलोड में क्लिक करने के बाद हमारा ये वेबसाइट खोल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको GeneratePress premium theme just three ninety nine rupees में मिलेगा, वो भी लाइफ टाइम वाला लाइसेंस की फॉर सिंगल डोमेन नेम। तो अगर इसको आप बाय करना चाहते हो यहाँ पे बाय नाउ बटन में क्लिक कीजिए और यहाँ पे ऐड टू कार्ट में जाइए और यहाँ पे व्यू कार्ट में जाकर अपना पेमेंट कर दीजिए और पेमेंट करने के बाद ये जो प्लगइन है यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो उसके बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पे ऐड न्यू में जाना होगा और उसके बाद यहाँ पे अपलोड में जाकर उस प्लगइन को Install कर लेना है। जैसे यहाँ पे मैं उस प्लगइन को Install कर लेता हूँ। तो जो भी आप प्लगइन हमारे वेबसाइट से परचेस करने के बाद डाउनलोड करोगे उसको यहाँ से जाकर आप Install करके एक्टिवेट कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं GeneratePress प्रीमियम जो प्लगइन यहाँ पे एक्टिवेट हो गया है। अभी मैं कॉन्फ़िगर में जाऊँगा और यहाँ पे जाकर सबसे पहले लाइसेंस की को एक्टिवेट करूँगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लाइसेंस की डालता हूँ और उसके बाद अपडेट की में क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो लाइसेंस की है यहाँ पे एक्टिवेट हो गया है। अभी यहाँ पे मैं एक बात बता देता हूँ कि यहाँ पे जो भी मैंने लाइसेंस की एक्टिवेट किया है ये एकदम ओरिजिनल है और यहाँ पे अभी का अभी अपडेट मिल जाएगा। लेकिन ये लाइसेंस की आपको नहीं मिलेगा डायरेक्टली, बिकॉज आपको भी पता है एक लाइसेंस की मिलता है पाँच वेबसाइट के लिए। अगर ये डायरेक्ट मैं शेयर कर दूंगा तो डेफिनेटली इसका मिसयूज़ हो सकता है। तो इसके लिए आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है आप इसमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आप ऑर्डर प्लेस कर देते हैं तो हमारा टीम आपको कॉन्टैक्ट करेगा और आपको अपना WordPress website का टेम्परेरी लॉगिन डिटेल्स देना होगा और पाँच दस मिनट के अंदर उसको हम एक्टिवेट कर देंगे। और ये जो एक्टिवेशन प्रोसेस है बहुत ही सिंपल रहेगा। इसके बाद आपको सबसे पहले अपीयरेंस में फिर से जाना होगा और यहाँ पे आपको GeneratePress का ऑप्शन मिलेगा। तो GeneratePress ऑप्शन में जाइए तो इसके अंदर आपको काफ़ी सारे मॉड्यूल्स मिलेगा। तो इनमें से चार मॉड्यूल्स को आपको सबसे पहले एक्टिवेट कर लेना है। तो यहाँ पे सबसे पहले ब्लॉग मॉड्यूल्स को एक्टिवेट करेंगे, फिर यहाँ पे एलिमेंट्स को एक्टिवेट करेंगे और मेनू प्लस को एक्टिवेट करेंगे और उसके बाद सबसे नीचे जो है स्पेसिंग का ये ऑप्शन को हम एक्टिवेट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने चार मॉड्यूल्स को यहाँ पर एक्टिवेट कर लिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, ऑल पेजेस में जाएंगे और यहाँ पे हम कुछ पेज को बनाएंगे। जैसे हमारे जो वेबसाइट है इस वेबसाइट के लिए हमें जो भी पेजेस चाहिए, जैसे home page, blog page, about us, contact us and privacy policy page. तो यहाँ पे मैं एक एक करके उस सभी पेज को बना लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं ऐड न्यू पेज में जाऊँगा और यहाँ पे जाकर मैं सबसे पहला पेज बनाएंगे होम पेज। तो यहाँ पे नाम रखेंगे होम। तो होम रखने के बाद यहाँ पे आपको साइड बार में आना होगा तो होम नाम को रखने के बाद यहाँ पे आपको साइड में आना होगा और यहाँ पे साइड बार लेआउट में आपको डिफ़ॉल्ट ही रहने देना है। जस्ट यहाँ पे डिसेबल एलिमेंट्स टाइटल को यहाँ पे चेक कर देना है। तो इससे क्या होगा, हमारा जो टाइटल होगा पेज का यहाँ पे हाइड हो जाएगा। उसके बाद मैं पब्लिश में क्लिक करूँगा तो हमारा होम पेज बन के तैयार हो जाएगा। फिर मैं यहाँ पे ऐड न्यू में क्लिक करूँगा और यहाँ पे नाम रखेंगे ब्लॉग। तो ब्लॉग लिखकर हम यहाँ पे इसको हम पब्लिश कर देंगे। इसमें आपको कुछ हाइड करने का ज़रूरत नहीं है। तो हमारा ब्लॉग पेज भी यहाँ पे बन गया है। इसके साथ साथ हम बना सकते हैं अबाउट अस। तो यहाँ पे मैंने अबाउट अस नाम रख दिया। अभी मैं कुछ लिखूंगा नहीं, जस्ट पेज को बना देता हूँ। और उसके बाद हम यहाँ पे बनाएंगे कॉन्टैक्ट अस। उसके बाद यहाँ पे हम बनाएंगे कॉन्टैक्ट अस और उसको यहाँ से हम पब्लिश कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो भी इम्पोर्टेंट पेज होता है वो यहाँ पे हमने बना लिया है। अभी हम सेटिंग में जाएंगे और इसमें हम रीडिंग में क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको स्टैटिक पेज को सिलेक्ट करना होगा और होम पेज में आपको होम पेज को सिलेक्ट करना होगा और पोस्ट पेज में आपको ब्लॉग पेज को सिलेक्ट करके सेव चेंजेस में क्लिक कर देना है। तो इससे क्या होगा, हमारा जो होम पेज है यहाँ पे डिफ़ॉल्ट सेट हो जाएगा और उसके साथ साथ हमारा ब्लॉग पेज भी सेट हो जाएगा। तो अभी हमारा जो भी इम्पोर्टेंट पेज था यहाँ पे बन के तैयार हो गया है। अभी हम इसको डिज़ाइन करेंगे। तो डिज़ाइन करने के लिए आपको हमारे इस वेबसाइट में फिर से आना होगा। तो यहाँ पे टेम्पलेट जो सेक्शन है इसके अंदर आपको काफ़ी सारे टेम्पलेट मिलेगा और इस वीडियो में हम यूज़ करेंगे all in one mobile responsive blog template. इस टेम्पलेट को यूज़ करके आप किसी भी टाइप का ब्लॉग वेबसाइट बना सकते हैं। आज मैं एक Sports Website बनाने वाला हूँ इस टेम्पलेट को यूज़ करके। तो इसका डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे मिल जाएगा, तो इसको आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बाई नाउ में क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं ऐड टू कार्ट में क्लिक करूँगा। तो ऐड टू कार्ट में क्लिक करने के बाद यहाँ पे व्यू कार्ट में जाऊँगा और उसके बाद प्रोसीड टू चेकआउट में क्लिक करूँगा। तो इसका जो प्राइस है 1399 है। अगर ये जो डिस्प्ले में यहाँ पे Coupon Code दिखा रहा है, इस Coupon Code को अगर अप्लाई करेंगे तो आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इसको आप सबसे पहले बाय कर लीजिए। तो मेरे पास ऑलरेडी ये फाइल है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो ऑल इन वन ब्लॉग। तो ये जो जिप फाइल होगा ये आपको डाउनलोड करना होगा। जब आप बाय करेंगे तो ऑटोमेटिकली फाइल आपको मिल जाएगा। तो इसको सबसे पहले क्या करना होगा, एक्सट्रैक्ट करना होगा। तो एक्सट्रैक्ट में क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइल एक्सट्रैक्ट हो गया है। ऑल इन वन ब्लॉग बोलकर एक फोल्डर आ गया है। तो इसके अंदर आपको और एक फोल्डर मिलेगा, उसमें जाना होगा और इसी के अंदर आपका मेन जो टेम्पलेट फाइल है यहाँ पे मिलेगा। तो चलिए मैं एक एक करके सभी फाइल को इंपोर्ट करता हूँ। तो सबसे पहले मैं मेरा वेबसाइट में जाऊँगा, डैशबोर्ड में क्लिक करूँगा और अपीयरेंस में जाऊँगा और उसके अंदर GeneratePress में क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे नीचे आना होगा और यहाँ पे आपको सबसे पहले चूज़ फाइल में जाकर आपको GeneratePress का सेटिंग को इंपोर्ट करना है। तो यहाँ पे चूज़ में जाऊँगा और हमारा जो फोल्डर था उसके अंदर फिर से जाऊंगा और उसके अंदर वन क्लिक इंपोर्ट बोलकर एक फोल्डर मिलेगा, तो इसमें जाना होगा और यहाँ पे all in one GP setting बोलकर जो ऑप्शन है इसको आपको सिलेक्ट करके यहाँ पे ओपन कर लेना है और उसके बाद इंपोर्ट में क्लिक करना होगा और ओके में क्लिक कर देना है। तो हमारा जो GeneratePress का जो सेटिंग है यहाँ पे इंपोर्ट होकर आ जाएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं हमारा जो डिज़ाइन है इसमें काफ़ी सारे चेंजेस आना शुरू हो गया है। अभी मैं कस्टमाइजेशन में जाऊँगा और कस्टमाइजेशन में जाने के बाद एडिशनल सीएसएस में जाऊंगा और इसमें हम कुछ सीएसएस कोड को पेस्ट करेंगे। तो हम फाइल में जाएंगे और यहाँ पे आप देख पाएंगे एडिशनल सीएसएस बोलकर एक फाइल मिलेगा, इसको खोल लेना है और उसके बाद कंट्रोल ए से पूरा फाइल को सिलेक्ट करके कंट्रोल सी से कॉपी कर लेना है। उसके बाद हमारे वेबसाइट में आकर इस सीएसएस कोड को पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया है और यहाँ पे पब्लिश में क्लिक करूँगा और इसको मैं बंद कर दूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो डिज़ाइन है इसमें और भी चेंजेस आ गया है। अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, टूल्स में जाएंगे और यहाँ पे इंपोर्ट में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे इंपोर्ट में क्लिक करने के बाद जो WordPress ऑप्शन है इसमें जाकर हम Install में क्लिक करेंगे और हमारा जो भी एलिमेंट्स होगा उसको हम यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे। तो सबसे पहले इस प्लगइन को हम Install कर लेते हैं, इससे हमारा ये जो प्रोसेस है काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो यहाँ पे रन इम्पोर्टर में क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आपको चूज़ फाइल का ऑप्शन मिलेगा, तो इसमें जाएंगे और इसमें जाने के बाद यहाँ पे आपको दो फाइल मिल रहा है। एक पहला वाला जो फाइल है इसको हमने ऑलरेडी इंपोर्ट कर लिया है और पहला वाला जो फाइल है all in one all elements वाला जो फाइल है इसको हम सिलेक्ट करके यहाँ पे ओपन करेंगे और अपलोड एंड इंपोर्ट में क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट में जाकर आपका यूज़र सेलेक्ट करके सबमिट में क्लिक कर देना है। तो हमारा जो एलिमेंट्स है यहाँ पे इंपोर्ट होकर आ जाएगा। तो अभी हम क्या करेंगे, अपीयरेंस में जाएंगे और एलिमेंट्स में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे एलिमेंट्स यहाँ पे इंपोर्ट होकर आ गया है। अभी हम इसको एक बार हमारे वेबसाइट को खोलेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारा वेबसाइट का जो भी डिज़ाइन है इसमें और भी बहुत सारे चेंजेस हो गया है। अभी हम हमारा होम पेज को डिज़ाइन करेंगे। तो होम पेज को डिज़ाइन करने के लिए हम फिर से डैशबोर्ड में जाएंगे, पेजेस में जाएंगे और यहाँ पे आपको होम पेज जो होगा इसमें आपको एडिट में क्लिक करना होगा और यहाँ पे हमारा जो होम पेज है वो एडिट करने का ऑप्शन आ जाएगा। अभी हम फाइल में जाएंगे और हमारा जो एक फाइल था होम पेज बोलकर इसको हम खोल लेंगे। इसको फुल स्क्रीन में खोलेंगे, कंट्रोल ए से सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी से कॉपी कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आकर कंट्रोल we से हम पेस्ट कर देंगे तो हमारा जो भी टेम्पलेट है होम पेज का वो यहाँ पे इंपोर्ट होकर आ जाएगा। अभी हम कुछ नहीं करेंगे, जस्ट अपडेट में क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैं इसको न्यू टैब में खोल लेता हूँ। अभी अगर आप देखेंगे तो हमारा जो डिज़ाइन है होम पेज का इसमें आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएगा। तो इसके अंदर अभी क्या करना होगा, हमें हमारा जो भी होम पेज का कैटेगरी होगा उसको ऐड करना होगा। तो यहाँ पे अगर हम मैं डैशबोर्ड में जाऊँगा और पोस्ट में जाऊँगा तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मैं पहले से ही काफ़ी सारे पोस्ट को पब्लिश करके रखा हूँ और इसके अंदर मैंने मल्टीपल कैटेगरी को क्रिएट करके रखा हूँ, जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, आईपीएल।
और डब्ल्यू पी एल यहाँ पे मैंने ऐड करके रखा। तो अभी मैं क्या करूँगा, फिर से होम पेज ऑप्शन में जाऊँगा और यहाँ पे आकर हमारा जो मेन होम पेज का एडिटिंग का काम है स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये ऑप्शन मिल रहा है, तो इसमें आपको क्लिक करना होगा। तो इस साइड में एक व्यू ओपन हो जाएगा, एक तरीके से लिस्ट व्यू है। तो इसको आप जब क्लिक करेंगे फिर से बंद हो जाएगा, फिर से जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे खोल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे कंटेनर मिलेगा। तो सबसे पहला जो कंटेनर है इसमें आपको क्लिक करना होगा। ये जो कर्सर है इसमें आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसके अंदर और एक कंटेनर मिलेगा, इसमें क्लिक करेंगे तो क्वेरी लूप मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्वेरी लूप पे आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आकर सबसे पहले आपको एक कैटेगरी सिलेक्ट करना है। तो सबसे पहले मैं क्रिकेट कैटेगरी को ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे क्रिकेट को सिलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रिकेट कैटेगरी सिलेक्ट हो गया है और इसके नीचे भी मुझे क्रिकेट कैटेगरी को ही सिलेक्ट करना है, बिकॉज यहाँ पे क्रिकेट कैटेगरी का जो पहला जो लेटेस्ट पोस्ट होगा वो सबसे बड़ा यहाँ पे शो करेगा और उसके बाद जो चार पोस्ट होगा यहाँ पे इसके नीचे छोटा वाला ऑप्शन में शो करेगा। तो इसके बाद मैं क्या करूँगा, पहला कंटेनर को बंद कर दूंगा, दूसरे कंटेनर में मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, फिर से उसके अंदर और एक कंटेनर है इसको मैं क्लिक करूँगा और इसके अंदर क्वेरी लूप मिल जाएगा। तो यहाँ पे भी मैं क्या करूँगा, क्रिकेट को सिलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पे क्रिकेट कैटेगरी सिलेक्ट हो गया है। अभी मैं क्या करूँगा, कैटेगरी का जो नाम है इसमें मैं क्रिकेट लिख दूंगा। तो यहाँ पे मैं क्रिकेट लिख देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे जो व्यू ऑल ऑप्शन है इसमें मैं क्लिक करूँगा और इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो लिंक का ऑप्शन है यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे जो हैच है इसको रिमूव करके मैं कैटेगरी वाला जो ऑप्शन है इसको मैं खोल लूँगा और इसके अंदर जो क्रिकेट कैटेगरी है इसके अंदर मैं व्यू में क्लिक करूँगा तो इसका जो लिंक यहाँ पे खोल के आ जाएगा। तो इस लिंक को सीधा मैं यहाँ से कॉपी करूँगा और यहाँ पे आकर उस लिंक को पेस्ट कर दूंगा एंड यहाँ पे अपडेट में क्लिक करूँगा। तो जब मैं होम पेज को रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा होम पेज का जो पहला कैटेगरी है क्रिकेट कैटेगरी यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो गया है। तो यहाँ पे पोस्ट भी शो कर रहा है। यहाँ पे जब अगर मैं व्यू ऑल में क्लिक करूँगा तो कैटेगरी वाला जो पेज है यहाँ पे खोल के आ जाएगा। अगर इनमें से किसी भी मैं पोस्ट में क्लिक करूँगा तो वो पोस्ट यहाँ पे खोल के आ जाएगा। तो हमारा जो होम पेज का पहला जो कैटेगरी है यहाँ पे ऐड हो गया है। अभी मैं दूसरा कैटेगरी को ऐड करूँगा तो इसको मैं बंद कर देता हूँ, दूसरा जो कंटेनर है। तीसरा जो कंटेनर है इसके अंदर हमारा ऐड का कोड है, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक ऐड शो कर रहा है। तो इसके बारे में मैं कुछ नहीं कहूँगा। यहाँ पे आपको क्या करना होगा आपको भी पता है, जो गूगल ऐड का कोड होगा अगर उसको आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे तो इस जगह में आपका गूगल AdSense का जो ऐड है वो शो करेगा। जब तक आपको AdSense का अप्रूवल नहीं मिलता है तब तक आप इसको छोड़ सकते हैं, नहीं तो आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं।
अभी तीसरा कंटेनर में कुछ काम नहीं है। चौथा जो कंटेनर है इसमें मैं क्लिक करूंगा, इसके अंदर और एक कंटेनर है, इसमें मैं क्लिक करूंगा और इसके अंदर आपको क्वेरी लूप मिल जाएगा। तो क्वेरी लूप में जाऊंगा, अभी मैं फुटबॉल कैटेगरी को सिलेक्ट करूंगा। तो यहाँ पे फुटबॉल कैटेगरी सिलेक्ट हो गया है। अभी उसके नीचे और एक कंटेनर है, इसके अंदर और एक कंटेनर है, इसमें मैं क्वेरी लूप में क्लिक करूंगा, जिससे ये जो कंटेनर है ये यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे भी मैं फुटबॉल को सिलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फुटबॉल कैटेगरी हमारा सिलेक्ट हो गया है। इसको मैं बंद कर देता हूँ और यहाँ पे कैटेगरी नेम को मैं रिमूव करके यहाँ पे फुटबॉल लिख देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने फुटबॉल लिख दिया है और यहाँ पे व्यू ऑल में जाकर यहाँ पे लिंक में क्लिक करूँगा और हैच को रिमूव करके कैटेगरी में पेज में जाऊँगा और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, फुटबॉल कैटेगरी को खोलूँगा और उसका पूरा लिंक कॉपी करके यहाँ से आकर मैं पेस्ट कर देता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे अपडेट में क्लिक करूँगा। अगर मैं इसके बाद होम पेज को रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे आप देख पाएंगे हमारा पहला कैटेगरी जो क्रिकेट था वहाँ पे शो कर रहा है, उसके नीचे आपको फुटबॉल कैटेगरी शो करेगा। तो उसके नीचे वेब स्टोरी वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे ऑटोमेटिकली शो करेगा। अगर आपको वेबसाइट के अंदर वेब स्टोरी है तो ऑटोमेटिकली ये जो वेब स्टोरी के अंदर वेब स्टोरी शो करना स्टार्ट कर देगा। अगर आपके वेबसाइट में वेब स्टोरी नहीं है तो इस ऑप्शन को आप रिमूव कर सकते हो। रिमूव करने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। तो ये वाला जो कंटेनर है इसमें जब क्लिक करेंगे तो इसमें ऐड मिलेगा, तो यहाँ पे ऐड का जो कोड है इसको आप रिफ्रेश कर सकते हो। और उसके नीचे जो आखिरी वाला जो कंटेनर है उसके पहला वाला जो कंटेनर है इसको आप जब सिलेक्ट करोगे तो इसके अंदर आपको वेब स्टोरी मिल जाएगा। अगर आपको इसको डिलीट करना है तो सिंपली यहाँ पे जाकर आपको रिमूव कंटेनर में क्लिक करना होगा और ये जो कंटेनर है यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो मुझे तो इसको रिमूव नहीं करना है तो इसको मैं बैक लेके आऊँगा और अभी मैं इसके अंदर क्या करूँगा, वेब स्टोरी में सब कुछ तो सही है, जस्ट व्यू स्टोरी में जाऊँगा और यहाँ पे जाकर जो वेब स्टोरी का लिंक है उसको मैं ऐड करूँगा। तो वेब स्टोरी का लिंक कहाँ से मिलेगा, तो जैसे यहाँ पे मैं वेब स्टोरी में जाऊँगा और ऑल वेब स्टोरी में क्लिक करूँगा तो यहाँ पे हमारा जो वेब स्टोरी है यहाँ पे आ जाएगा। तो इनमें से किसी भी एक वेब स्टोरी को खोलूँगा तो हमारा वेब स्टोरी आ गया है। अगर मैं इनमें से पहला वाला जो यूआरएल पाथ है इसको रिमूव करके जस्ट हमारा वेबसाइट का नेम स्लैश वेब स्टोरी जो है इसको अगर हम खोलेंगे तो हमारा वेब स्टोरी यहाँ पे खोल के आ जाएगा। तो ये एक्चुअली हमारा वेब स्टोरी का मेन जो आर्काइव पेज है इसको मैं कॉपी करूँगा और यहाँ से आकर इस हैच को रिमूव करके इस लिंक को पेस्ट कर दूंगा और उसके बाद अपडेट में क्लिक करूँगा। तो इससे क्या होगा, जब मैं होम पेज को रिफ्रेश करूँगा और अगर कोई यहाँ पे व्यू वेब स्टोरी में क्लिक करेगा तो हमारा जो वेब स्टोरी का मेन पेज है यहाँ पे खोल के आ जाएगा। तो फाइनली हमारा जो होम पेज है ऑलमोस्ट एडिट हो गया है। अभी जो लास्ट में यहाँ पे ऑप्शन है लेटेस्ट न्यूज़, अगर आप इसके जगह लेटेस्ट पोस्ट शो करना चाहते हैं तो इस टेक्स्ट को आप चेंज कर दीजिए और इसके नीचे जो मोर पोस्ट का ऑप्शन है इसमें आपको क्लिक करना होगा, लिंक में जाना होगा और यहाँ से जो हैच है इसको रिमूव करना होगा।
और इसके बाद हमारा जो ब्लॉग पेज का जो लिंक है इसको आपको कॉपी कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे आकर उसको पेस्ट कर देना है और पब्लिश में क्लिक कर देना है। जिससे क्या होगा, जब भी कोई यूज़र यहाँ पे नीचे आएगा और नीचे आकर जब यहाँ पे व्यू पोस्ट में क्लिक करेगा तो जो ब्लॉग पेज है वो खोल के आ जाएगा और हमारा जो ब्लॉग पेज है इसके अंदर सभी के सभी लेटेस्ट आर्टिकल यहाँ पे शो करेगा। तो यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे पेज टू में क्लिक करेंगे तो पेज टू में भी चला जाएगा। तो हमारा जो होम पेज है ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। अभी हम हमारा वेबसाइट का जो साइड बार है इसको हम ऐड करेंगे। तो साइड बार को ऐड करने के लिए यहाँ पे हम हमारा फाइल को फिर से खोलेंगे और इसके अंदर आपको साइड बार विजिट का ऑप्शन मिलेगा। तो इसमें आपको जाना है और इसके अंदर आपको कंट्रोल ए से पूरा सिलेक्ट करके कंट्रोल सी से कॉपी कर लेना है। इसको मैं बंद कर देता हूँ और उसके बाद हमारा वेबसाइट जो है इसको हम खोल लेंगे और हम सबसे पहले यहाँ पे अपीयरेंस के अंदर जो विजिट ऑप्शन होता है इसमें हम क्लिक करेंगे। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे राइट जो साइड बार विजिट है इसमें आपको आना होगा। अगर पहले से इसमें कुछ ऑप्शन ऐड है तो उसके पहले आप सभी ऑप्शन को रिमूव कर दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना होगा, इस ऑप्शन में क्लिक करना होगा लिस्ट व्यू में और यहाँ पे जो राइट साइड बार है इसी के अंदर ये जो प्लस आइकन है इसमें आप क्लिक कीजिए और पैराग्राफ वाला जो ऑप्शन है इसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे आप पैराग्राफ ऐड कर लिया और यहाँ पे आकर आपको कंट्रोल we से उस कोड को पेस्ट कर देना है। तो इससे क्या होगा, हमारा जो साइड बार है यहाँ पे ऐड होकर आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट का कोड शो कर रहा है। यहाँ पे आप अपना गूगल एड्स का जो कोड है इसको आप प्लेस कर सकते हैं और उसके बाद नीचे आपको रिसेंट पोस्ट टैब के अंदर आपके वेबसाइट के अंदर जो भी रिसेंट पोस्ट होगा यहाँ पे शो करेगा। तो इसको मैं अपडेट में क्लिक करूँगा और मैं फिर जाकर एक बार होम पेज को रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे आप देख पाएंगे हमारा जो वेबसाइट का साइड बार विजिट है यहाँ पे ऐड हो गया है। तो साइड बार विजिट के अंदर सबसे पहले हमने यहाँ पे एक एडवर्टाइजमेंट शो किया है और उसके नीचे आपको रिसेंट पोस्ट को हमने ऐड करना सिखाया है। तो इसके अंदर आठ रिसेंट पोस्ट शो कर रहा है। अगर आप चाहें तो इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मान लो यहाँ पे छः पोस्ट शो कर रहा है तो वो भी कर सकते हैं, या आठ के जगह दस शो करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। उसको करने का तरीका क्या है, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना होगा। जो दो कंटेनर है, जो दूसरा कंटेनर है इसमें आपको क्लिक करना होगा। इसके अंदर जो क्वेरी लूप ऑप्शन होगा इसमें जाना होगा। तो इसके अंदर आपको मिलेगा पोस्ट पर पेज। आप एक पेज में कितना पोस्ट शो करना चाहते हैं। अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ दस तो यहाँ पे क्या होगा, इसको मैं अपडेट करूँगा तो यहाँ पे हमारा जो आठ पोस्ट शो कर रहा था इसके जगह अभी यहाँ पे दस पोस्ट शो करेगा। तो अभी हमारा जो साइड बार विजिट है इसको भी हमने कस्टमाइज कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, हमारा वेबसाइट का जो मेनू है इसको हम सेटअप करेंगे। तो इसके लिए आपको डैशबोर्ड में जाना होगा, अपीयरेंस के अंदर आपको मेनू में क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको मेनू का नाम रखना होगा। यहाँ पे मैं नाम रखूँगा प्राइमरी मेनू और उसके बाद यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूँगा प्राइमरी मेनू और ऑफ कैनवास मेनू, ये दोनों ऑप्शन को मैं सिलेक्ट कर लूँगा और उसके बाद मैं क्रिएट मेनू में क्लिक करूँगा तो हमारा जो मेनू है यहाँ पे बन के तैयार हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सबसे पहले व्यू ऑल में क्लिक करके होम पेज को ऐड कर लेता हूँ, ब्लॉग पेज को ऐड कर लेता हूँ।
और उसके बाद यहाँ पे मैं स्टोरी में जाऊँगा, उसके बाद मैं यहाँ पे कैटेगरी में जाऊँगा और यहाँ से मैं cricket, football, W P L and I P L ये सभी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो जो भी हमारा कैटेगरी है यहाँ से मैं ऐड कर लूँगा। अभी मैं यहाँ पे क्रिकेट के अंदर जो IPL है इसको ऐड करेंगे और WPL को भी यहाँ पे ऐड कर देंगे और उसके बाद यहाँ पे सेव में क्लिक करेंगे। अगर मैं होम पेज को रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे आप देख पाएंगे हमारा होम पेज क्रिकेट के अंदर IPL, WPL आ, आ जाएगा, उसके बाद फुटबॉल और ब्लॉग पेज आ जाएगा। तो इस मेनू में मैं थोड़ा और चेंज करेंगे, जैसे यहाँ पे मैं ऐड करूँगा वेब स्टोरी। तो वेब स्टोरी का ऐड करने के लिए क्या करना होगा, कुछ नहीं, जस्ट मैं यहाँ से वेब स्टोरी जो टेक्स्ट है इसको मैं कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे कस्टम लिंक में जाऊँगा और यहाँ पे जाकर टेक्स्ट में वेब स्टोरी लिखेंगे और वेब स्टोरी का जो लिंक है इसको यहाँ से हम कॉपी करेंगे और यहाँ पे हम ऐड कर देंगे और वेब स्टोरी भी हमारे वेबसाइट के अंदर ऐड हो जाएगा। फिर से इसको सेव करेंगे। अभी अगर हम हमारा होम पेज को खोलेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे, एक मिनट मैं इसको सबसे पहले सेव कर लेता हूँ। सेव हो गया है। अभी मैं पेज को रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आप देखिए होम, क्रिकेट, क्रिकेट के अंदर IPL, WPL, football, blog and web story. तो हमारा जो प्राइमरी नेविगेशन मेनू है यहाँ पे ऐड हो गया है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे कस्टमाइजेशन में जाना होगा। कस्टमाइजेशन में जाने के बाद यहाँ पे मैं क्या करूँगा, साइट आइडेंटिटी में जाऊँगा। तो इसमें जो लोगो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हमारा जो लोगो है इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो हमारा लोगो यहाँ पे सिलेक्ट हो गया है। और रेटिना लोगो में भी हम क्या करेंगे, हमारा जो लोगो है उस सेम लोगो को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे और पब्लिश में क्लिक करेंगे और इसको बंद कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे मेनू के अंदर लोगो ऐड हो गया है। इसी तरीके से आप भी अपना मेनू के अंदर लोगो ऐड कर सकते हैं। अभी हमारा जो वेबसाइट है इसको हम मोबाइल वर्जन में खोल लिया है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा वेबसाइट के अंदर कुछ इस तरीके से मेनू ओपन हो रहा है। अगर मैं मेनू में क्लिक करूँगा तो यहाँ पे एक साइड से ओपन हो रहा है। यहाँ पे हमारा सभी के सभी मेनू शो कर रहा है, उसके साथ साथ हमारा लोगो भी यहाँ पे शो कर रहा है। अगर आपका लोगो यहाँ पे शो नहीं करता है तो उसको कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इसको मैं बंद करता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एलिमेंट्स में जाऊँगा। अपीयरेंस के अंदर जो एलिमेंट्स है तो यहाँ पे मोबाइल मेनू लोगो, इसमें आपको एडिट में जाना होगा और यहाँ पे आकर यहाँ पे जो भी लोगो शो कर रहा है इसको एक बार सिलेक्ट करना है और रिप्लेस में जाकर ओपन मीडिया लाइब्रेरी में जाना होगा और आपका वो जो पर्टिकुलर लोगो है उसको यहाँ पे आप एक बार सेलेक्ट कर लीजिए तो आपका जो खुद का लोगो है यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अपडेट कर दीजिए। उसके बाद अगर इसको आप मोबाइल वर्जन में खोलेंगे तो डेफिनेटली आपका जो वेबसाइट का लोगो है मोबाइल वर्जन में यहाँ पे आ जाएगा। हमारा वेबसाइट का डिज़ाइन ऑलमोस्ट हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, एक पोस्ट को खोलेंगे। जैसे यहाँ पे मैंने एक पोस्ट को खोल लिया है, इसके अंदर पहले से बहुत सारे इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, लेकिन यहाँ पे हमारा जो ऑथर बॉक्स है यहाँ पे आप देख सकते हो, जैसे मेरा नाम शो कर रहा है, मैंने जो ऑथर के बारे में थोड़ा बहुत लिखा था वो भी यहाँ पे शो कर रहा है और यहाँ पे ऑथर का जो इमेज है ये भी शो कर रहा है। तो अगर इस केस में आपका ये सभी चीज़ें शो नहीं करता है तो वो कैसे करना होता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले डैशबोर्ड में जाऊँगा और यूज़र में जाकर ऑल यूज़र में सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे आप देखिए एडिट में मैं क्लिक करता हूँ। तो सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम में आपका नाम लिख देना है और लास्ट नेम में आपका नाम लिख देना है और उसके बाद डिस्प्ले नेम में जाकर आपको अपना नाम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे बायोग्राफिकल इंफॉर्मेशन जो है इसमें जाकर आपको अपना ऑथर इन्फॉर्मेशन लिख देना है। जैसे यहाँ पे मैंने कुछ लिखा था वैसे ही आपको लिख देना है। तो यहाँ पे मैं मेरे बारे में थोड़ा बहुत टेक्स्ट यहाँ पे ऐड करूँगा और उसके बाद अपडेट में क्लिक करूँगा। तो जब आप इसको अपडेट कर देंगे और उसके बाद जब आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आपका नाम और ऑथर इन्फॉर्मेशन शो करेगा। लेकिन अगर आपका यहाँ पे फ़ोटो शो नहीं कर रहा है उसके लिए आपको एक वेबसाइट में जाना होगा। तो इसके लिए आपको गूगल में जाना होगा और यहाँ पे जाकर सर्च करना होगा ग्रेवेटर। तो ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसको आपको खोल लेना है और यहाँ पे जाकर सबसे पहले अपना अकाउंट बनाना है और यहाँ पे जो अपना प्रोफाइल पिक्चर आप अपलोड करेंगे तो वो यहाँ पे शो करेगा। तो WordPress website में अलग से प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो अब जब इस वेबसाइट में जाकर अपना प्रोफाइल बनाकर जो भी आप पिक्चर यहाँ पे सेट करेंगे तो वही यहाँ पे आ जाएगा। तो अभी हमारा जो ऑथर प्रोफाइल है वो भी यहाँ पर रेडी हो गया है। तो इस फुटर को एडिट करने के लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले डैशबोर्ड में जाऊँगा और डैशबोर्ड में आने के बाद सबसे पहले यहाँ पे अपीयरेंस ऑप्शन में जाइए और उसके बाद यहाँ पे एलिमेंट्स ऑप्शन में क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे एलिमेंट्स मिलता है, इनमें से आपको एक एलिमेंट्स मिलेगा फुटर। तो यहाँ पे मैं एडिट में क्लिक करूँगा और एडिट में क्लिक करने के बाद मेरे पास ये जो फुटर एलिमेंट्स है यहाँ पे आ जाएगा। तो अभी मैं यहाँ से जो भी इंफॉर्मेशन चेंज करना चाहूँ तो कर सकता हूँ। जैसे यहाँ पे WP Jankari है तो इसके जगह आप अपना वेबसाइट का नाम लिख सकते हैं, जैसे एग्जाम्पल डॉट कॉम आप अपने वेबसाइट का नाम लिख दीजिए। यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है, इसको रिमूव करके आप अपना टेक्स्ट लिख दीजिए अबाउट अस के जगह। उसके बाद यहाँ पे सोशल मीडिया का जो लिंक है इसमें आप क्लिक कीजिए। जैसे फेसबुक आइकन है, इसमें जब मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे लिंक आएगा, तो यहाँ से जाकर मैं फेसबुक लिंक को ऐड कर सकता हूँ। फिर ट्विटर में भी सेम होगा, ट्विटर आइकन में क्लिक करना होगा, लिंक में जाकर उस लिंक को आप रिप्लेस कर दीजिए। इसी सेम तरीके से आप Facebook, Twitter, Instagram and YouTube का लिंक ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे जो टेक्स्ट है WP Jankari, तो इसको आप रिमूव कर दीजिए। यहाँ से रिमूव करके आप अपना वेबसाइट का नाम लिख दीजिए। इसके बाद यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन मिलता है कैटेगरी का, तो कैटेगरी के अंदर मैंने मेरे मुताबिक कुछ कैटेगरी ऐड किया है, जैसे latest post, cricket, IPL and football. तो यहाँ पे मान लो लेटेस्ट जो पोस्ट है इसके जगह आप दूसरा कोई ऑप्शन ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे पेन आइकन में क्लिक करेंगे तो लेटेस्ट पोस्ट के जगह ब्लॉग लिख देंगे, B L O G blog लिख देंगे।
और उसके बाद हमारा जो ब्लॉग पेज है इसका लिंक को यहाँ से हम कॉपी करेंगे और यहाँ से हैच को रिमूव करके इसको हम पेस्ट कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पे जो एक आइकन है सबमिट बटन इसको कहते हैं, इसमें क्लिक करेंगे तो हमारा यहाँ पे जो ब्लॉग यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो इसी सेम तरीके से आप क्रिकेट की जगह दूसरा कोई नाम लिखकर उसका लिंक ऐड करके सबमिट कर दीजिए। तो इसी सेम तरीके से आप अपना चारों के चार कैटेगरी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। उसके बाद अगर बात करते हैं साइट का जो लिंक्स है, जैसे यहाँ पे about us, disclaimer, contact us and privacy policy, ये चारों के चारों ऑप्शन आपको यही रखना होगा क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पेजेस होता है, इसके बिना आपको AdSense का अप्रूवल नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे अबाउट ऑप्शन में जाइए, अबाउट अस में जाकर यहाँ पे A B O U T यहाँ पे अब लिखिए अबाउट अस, ये पेज आ जाएगा, इसको सिलेक्ट कर लीजिए। डिस्क्लेमर में जाइए, यहाँ पे मैं डी आई एस लिखूँगा। तो आई थिंक मैंने यहाँ पे डिस्क्लेमर ऐड नहीं किया था पेज में, तो अभी मैं इसको हैच लिख कर ही छोड़ देता हूँ। बाकी जैसे कॉन्टैक्ट अस है, इसमें जाकर मैं अगर लिखूँगा सी ओ एन टी तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस पेज आ जाएगा। प्राइवेसी में मैं यहाँ पे प्राइवेसी लिखूँगा पी आर आई, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं प्राइवेसी लिखा तो यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी का भी पेज आ गया। तो उसके बाद मैं इसको अपडेट में क्लिक करूँगा और उसके बाद अगर मैं यहाँ पे आऊँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फुटर में जो भी मैंने चेंज किया, जैसे यहाँ पे कैटेगरी में मैंने ब्लॉग ऐड कर दिया तो वो यहाँ पे आ गया। उसके बाद यहाँ पे साइट लिंक में about us, disclaimer, contact us, privacy policy, ये अपना ही वेबसाइट का जो लिंक है यहाँ पे ऐड हो गया है। तो इसी सेम तरीके से आप भी बहुत आसानी से इस फुटर को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। चलिए आप बात करते हैं कि कैसे आप वेबसाइट के अंदर एडवर्टाइजमेंट को प्लेस कर सकते हैं। मैं ऑलरेडी ये चीज़ बता चुका हूँ कि कैसे आप होम पेज के अंदर ये जो ऐड शो कर रहा है इसको आप कैसे रिप्लेस कर सकते हो और साइड बार के अंदर जो भी ऐड मिल रहा है उसको आप कैसे रिप्लेस कर सकते हो, इस चीज़ को मैं ऑलरेडी एक बार बता चुका हूँ। लेकिन अगर हमारा जो डेमो वेबसाइट था उसके अंदर अगर आप किसी भी पोस्ट को खोलेंगे तो यहाँ पे ऊपर में भी एक ऐड शो कर रहा था और जो आर्टिकल था उसके बीच में भी दो ऐड शो कर रहा था और उसके नीचे भी एक एडवर्टाइजमेंट शो कर रहा था। तो ये सभी चीज़ों को आपको कैसे करना होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे डैशबोर्ड में जाना होगा और डैशबोर्ड में आने के बाद प्लगइन में जाना होगा और ऐड न्यू प्लगइन में क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आकर आपको सर्च करना होगा एड्स। तो जब आप सिंपली एड्स लिखकर सर्च करेंगे तो एड्स के रिलेटेड काफ़ी सारे प्लगइन आ जाएगा। तो इनमें से जो ये वाला जो प्लगइन है इसको आपको Install कर लेना है। तो यहाँ पे मैं Install में क्लिक करूँगा तो ये प्लगइन यहाँ से Install हो जाएगा। तो यहाँ पे Install हो गया है, मैं इसको एक्टिवेट कर लेता हूँ। तो एक्टिवेट करने के बाद मैं सेटिंग में जाऊँगा और यहाँ पे ऐड इंसर्टर में क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे ऐड को इंसर्ट करने का काफ़ी सारे स्लॉट आ जाएगा। तो इसको किस तरीके से करना होता है मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे होम पेज में जाऊँगा और उसके बाद किसी भी आर्टिकल को खोल लेता हूँ। तो यहाँ पे ऑलरेडी जो सबसे ऊपर वाला जो ऐड है और जो सबसे नीचे वाला जो ऐड है ये ऑटोमेटिकली आ रहा है, लेकिन आर्टिकल के बीच में कोई ऐड नहीं आ रहा है। तो जो आर्टिकल का बीच वाला जो ऐड है इसको ऐड करने के लिए हम इस प्लगइन को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हम हमारा जो ऐड कोड है इसको हम पेस्ट करेंगे। फिलहाल हमारे पास कोई ऐड कोड नहीं है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली एक इमेज का जो एच टी एम एल कोड है यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम पोस्ट पेज को सिलेक्ट करेंगे जो पहले से सिलेक्ट है, और इसके अलावा हम होम पेज, कैटेगरी पेज इसको हम सिलेक्ट नहीं करेंगे। और यहाँ पे जो ऑप्शन है इसको डिसेबल के जगह हम क्या करेंगे, आफ्टर पैराग्राफ, तो कितने पैराग्राफ के बाद हमारा ऐड शो करेगा, तो एक दो तीन आप जो भी, जैसे मान लो यहाँ पे मैं एक लिखा और उसके बाद जब मैं सेव में क्लिक करूँगा और उसके बाद जब मैं इस पेज को एक बार रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो पहला पैराग्राफ है इसके बाद यहाँ पे एक ऐड शो कर रहा है। अभी मैं क्या करूँगा, दिस राइट ऐप जो है इसमें जाऊँगा, फिर से वही ऐड कोड को पेस्ट करूँगा और यहाँ पे फिर से जो पोस्ट वाला ऑप्शन है इसको हम चेक रखेंगे और यहाँ पे हम आफ्टर पैराग्राफ को सिलेक्ट करके और यहाँ पे हम तीन को सिलेक्ट कर देंगे और उसके बाद सेव में क्लिक करेंगे और जब इसको रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे हमारा पहला, दूसरा और तीसरा। तो यहाँ पे हमारा जो दूसरा ऐड था ये तीसरा पैराग्राफ के बाद शो करना चाहिए था, लेकिन अभी यहाँ पे दूसरा जो पैराग्राफ है उसके बाद शो कर रहा है, बिकॉज यहाँ पे हमारा जो ऐड है ये, ये भी एक पैराग्राफ के तरह ही काउंट कर रहा है। तो एक पैराग्राफ ये हो गया, दूसरा हमारा ये जो इमेज ऐड है और तीसरा ये हमारा कैटे, ये जो हमारा जो पोस्ट था यहाँ पे ऐड हो गया है। और उसके बाद और एक चीज़ यहाँ पे करना होगा, ये ऊपर वाला और नीचे वाला ऐड कैसे चेंज करना होगा वो मैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले इसको मैं मोबाइल वर्जन में एक बार खोल के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए मोबाइल वर्जन में हमने हमारे वेबसाइट को खोल लिया है। अभी यहाँ पे फुटर में कोई ऐड शो नहीं कर रहा है, तो इसको शो कराने के लिए हमें और एक ऐड कोड को पेस्ट करना होगा। तो फुटर ऐड को ऐड करने के लिए यहाँ पे आपको तीसरा टैब में सिलेक्ट करना होगा और उसके बाद आपको फिर से उस फोल्डर को खोल लेना है। तो इसके अंदर आपको एक फुटर एड्स बोलकर एक फाइल मिलेगा, इसको आपको खोलना है और यहाँ पे कंट्रोल ए करके पूरा सिलेक्ट करके और कंट्रोल सी से कॉपी कर लेना है। और उसके बाद मैं फिर से वेबसाइट में आऊँगा और इस टैब में आकर पेस्ट कर दूँगा। तो यहाँ पे ये जो फुटर ऐड का जो कोड है यहाँ पे प्लेस हो जाएगा। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं फुटर एड्स कोड बोलकर एक ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पे हमें हमारा जो फुटर ऐड का जो कोड है उसको पेस्ट करना होगा। तो फिलहाल हमारे पास तो गूगल AdSense का अप्रूवल नहीं है, तो मैं सिंपली इनमें से जो एक कोड है इसको मैं यहाँ से कॉपी करूँगा और उसके बाद यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँगा। ठीक है, तो यहाँ पे पेस्ट हो गया। उसके बाद यहाँ पे जो पोस्ट ऑप्शन है ये तो सिलेक्ट रहेगा। उसके साथ साथ यहाँ पे जो डिसेबल ऑप्शन है इसके बाद इसको हम क्या करेंगे, इनेबल करके यहाँ पे फुटर सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये जो हमारा ऐड है यहाँ पे फुटर में डिस्प्ले करेगा। और उसके साथ साथ यहाँ पे डिवाइस ऑप्शन में जाएंगे। डिवाइस ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे हम इसको चेक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे शो करेंगे और उसके बाद इसको हम क्या करेंगे, फ़ोन को चेक करेंगे। मतलब हमारा ये जो फुटर ऐड है ये ओनली मोबाइल डिवाइस में शो करेगा। तो एक्चुअली ये ऐड कोड शो नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे हमने पोस्ट पेज को सिलेक्ट किया था। इसके साथ साथ हम home page, category, static page, search page and tag page, इन सभी ऑप्शन को चेक कर लेंगे फुटर ऐड के केस में, क्योंकि हम इस फुटर ऐड को हमारे हर एक पेज में शो करना चाहते हैं। उसके बाद फिर से सेव में क्लिक करेंगे और इस पेज को एक बार रिफ्रेश करेंगे और उसके बाद हम इसको मोबाइल वर्जन में खोलेंगे। तो यहाँ पे अभी आप देख पाएंगे हमारा जो वेबसाइट है इसके अंदर फुटर जो फ्लोटिंग ऐड है यहाँ पे शो कर रहा है। इसको मैं बंद कर दूंगा, फिर से एक आर्टिकल को खोलूंगा, ये ऐड फिर से शो करेगा। इसको फिर से बंद करूंगा और एक नया पेज को खोलेंगे तो ये ऐड फिर से आ जाएगा। तो ये हर टाइम फ्लोटिंग ऐड आएगा और यूज़र चाहे तो इसको बंद भी कर सकते हैं। तो इसी सेम तरीके से आप भी अपना मोबाइल यूज़र के लिए इस तरीके से फ्लोटिंग ऐड को ऐड कर सकते हैं इस प्लगइन के मदद से। तो हमारा ये सभी ऐड ऐड हो गया है। अभी हमारा एक पोस्ट को खोलेंगे और यहाँ पे आप देखेंगे ऊपर में हेडर ऐड और नीचे आपको और एक ऐड मिलेगा। ये दोनों ऐड कहाँ से आपको एडिट करना होता है मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे अपीयरेंस में जाइए, एलिमेंट्स में जाइए और यहाँ पे ads after post and header ads, तो ये जो दोनों ऐड कोड है यहाँ पे आपको मिलेगा। जैसे यहाँ पे हेडर ऐड है, इसमें आप एडिट करेंगे और यहाँ पे अगर आप गूगल का ऐड प्लेस कर देंगे तो आपका जो हेडर में ऐड शो कर रहा है, मतलब सबसे ऊपर में जो एडवर्टाइजमेंट शो कर रहा है, यहाँ पे आपका गूगल ऐड शो करेगा। उसके बाद जो सबसे नीचे वाला जो ऐड है इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसको आप बैक करिए। बैक करने के बाद यहाँ पे आपको एड्स आफ्टर पोस्ट वाला जो ऑप्शन है इसमें आप क्लिक कीजिए और यहाँ पे जो भी कोड है इसको आप प्लेस कर रिप्लेस करके अपना गूगल एड्स को प्लेस कर दीजिए। तो यहाँ पे क्या होगा, जो नीचे वाला जो ऐड है यहाँ पे आपका गूगल एड्स शो करना स्टार्ट कर देगा। तो इसी सेम तरीके से आप भी बहुत आसानी से हमारा ऑल इन वन जो टेम्पलेट है इसको यूज़ करके अपना वेबसाइट को कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं और प्रॉपर तरीके से ऐड को प्लेस कर सकते हैं। तो फाइनली हमने हमारा वेबसाइट को बना लिया है। चलिए अब इसका जो स्पीड है इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने इस वेबसाइट को खोल लेता हूँ, गूगल पेज स्पीड में जाऊँगा और यहाँ पे जाकर हमारा जो लिंक है इसको हम पेस्ट करके एनालाइज करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका रिजल्ट आ गया है। मोबाइल में यहाँ पे 90 स्कोर मिल रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और डेस्कटॉप में 98 स्कोर मिल रहा है हमारा इस वेबसाइट का। तो हमने अभी यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं, आप लिंक को देख लीजिए, ये हमारा डेमो वाला लिंक है। और अगर हम डैशबोर्ड में जाएंगे और प्लगइन में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे सिंपल सा हमने क्या किया, ऐड के लिए इस प्लगइन को यूज़ किया है, एसएसएल के लिए हमने क्लाउडफ्लेयर को यूज़ किया है और वेबसाइट को डिज़ाइन करने के लिए जनरेट ब्लॉग और GeneratePress premium प्लगइन को यूज़ किया है और वेब स्टोरी के लिए हमारा ये प्लगइन है। और ये जो इम्पोर्टर वाला जो प्लगइन इसको हम डीएक्टिवेट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने और कोई भी एक्स्ट्रा प्लगइन यूज़ नहीं किया है, ना ही हमने स्पीड को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए कोई कैशिंग प्लगइन को यूज़ किया है। तो विदाउट एनी ऑप्टिमाइजेशन हमारा जो वेबसाइट का स्कोर मिल रहा है इतना अच्छा मिल रहा है।
इसके ऊपर अगर आप थोड़ा बहुत ऑप्टिमाइजेशन करेंगे तो ये स्कोर आपको हंड्रेड में हंड्रेड भी मिल सकता है। तो अगर इस टेम्पलेट को आपको बाय करना है तो आपको इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप इसको जस्ट चौदह सौ रुपये में बाय कर सकते हैं और इसका एक Coupon Code मिल जाएगा। इस Coupon Code को अप्लाई करेंगे तो आपको दस परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो अगर आपको बाय करना है तो अभी कभी इसको बाय कर लीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत।